Hello BGMI PUBG lovers, कैसे हो आप सब? मस्त, बिंदास, फर्स्ट क्लास, झकास। तो गाइस हमेशा ऐसे ही रहो और खुश रहो। तो गाइस pubg मोबाइल के अंदर आज ए थ्री रॉयल पास का वीक फोर ओपन हुआ है, तो उसके अंदर जितने भी मिशन है वन बाई वन मैं आपको सारे बताऊंगी। लेकिन जो मिशन मैं आप लोगों को यहाँ पे बताऊंगी ना, वो एज it is हम लोगों की जो BGMI के अंदर ए टू की रॉयल पास आएगी ना, उसके अंदर भी आप लोगों को देखने को मिलेंगे वीक फोर के अंदर। तो आप लोग भी यहाँ पे BGMI खेलते हो तो वीडियो को वॉच कर सकते हो। आरपी के अंदर आप लोग देखोगे तो मिशन के अंदर फर्स्ट मिशन में लिखा है elite pickup compensator in five matches in classic mode. तो आप लोगों को पांच मैच में यहाँ पे कंपेंसेटर पिकअप करना है और इसके यहाँ पे हंड्रेड आरपी पॉइंट है। बट इसके आगे यहाँ पे एलाइट लिखा है, इसका मतलब ये है कि इस मिशन को आप लोग यहाँ पे करोगे तो आपका मिशन कंप्लीट हो जाएगा। बट इसको आप लोग कलेक्ट तभी कर पाओगे जब आपने रॉयल पास परचेज करी होगी। तो इसके लिए आप लोग यहाँ पे मैप में रैंक अनरैंक में कोई सा भी लगा के खेल सकते हो। स्किन के ऊपर आपको तीन टाइप के कंपेंसेटर दिख रहे हैं, तो तीनों कंपेंसेटर को आप लोगों को मैच के अंदर उठा लेना है। उसके बाद हम लोग सेकंड मिशन की बात करें तो इसके अंदर लिखा है elite finish one enemy within sixty second of landing in classic mode. तो गाइस क्लासिक मोड में आप लोगों को यहाँ पे लैंड होते ही सिक्सटी सेकंड के अंदर एक एनिमी मारना है और इसके आप लोगों को हंड्रेड आरपी पॉइंट मिलेंगे। इसके आगे भी एलाइट लिखा है तो इसका मतलब वही है जो मैंने आपको फर्स्ट मिशन में एक्सप्लेन किया। इसके लिए आप लोग भी मैप यहाँ पे रैंक अनरैंक कोई सा भी लगाओ। इसके ऊपर डिटेल वीडियो मैंने 1-Minute MONIKA चैनल पर डाल दिया है, लिंक डिस्क्रिप्शन में आप लोग चेकआउट कर लेना। जैसे ही आप लोग ज़मीन पर लैंड होते हो ना तो साठ सेकेंड मतलब कि एक मिनट के अंदर आपको यहाँ पे बंदा मारना है। उसके बाद थर्ड मिशन की हम लोग बात करें जिसके अंदर लिखा है elite pickup help Spetsnaz helmet level three in eight matches in classic mode. तो गाइस क्लासिक मोड में आप लोगों को दो मैच के अंदर हेलमेट पिकअप करना है और इससे आप लोगों को यहाँ पे एक मटेरियल मिल जाएगा, जिस मटेरियल का यूज़ करके आप लोग यहाँ पे जो हंड्रेड आरपी का आउटफिट है उसको यहाँ पे कलर कर पाओगे। और इसके आगे भी एलाइट लिखा है तो इसका मतलब भी वही है जो फर्स्ट मिशन में मैंने आपको बताया। इसके लिए भी आप लोग यहाँ पे मैप में रैंक करने में कोई सा भी लगा के खेल सकते हो। स्किन के ऊपर आप लोगों को जो हेलमेट दिख रहा है उसी हेलमेट को गाइज आप लोगों को दो मैच के अंदर पिकअप कर लेना है। अगर आप लोगों को जल्दी से नहीं मिलता तो आप लोग शॉप से भी परचेस कर सकते हो। उसके बाद हम लोग फोर्थ मिशन की बात करें तो इसके अंदर लिखा है repeatable week four only spend hundred minute in matches. तो मैच में आप लोगों को हंड्रेड मिनट स्पेंड करने से यहाँ पे सिक्सटी आरपी पॉइंट मिलेंगे। और रिपीटेबल का मतलब है कि इस मिशन को आप लोग टोटल छः बार रिपीट कर पाओगे और हर बार सिक्सटी सिक्सटी करके आप लोगों को थ्री सिक्सटी आरपी पॉइंट तक यहाँ पे मिल जाएंगे। तो इसके लिए भी सेम आप लोग यहाँ पे रैंक लगाओ, अनरैंक लगाओ, एरिना, अदर्स जितने भी मैप है आप लोग किसी में भी खेलो, जैसे जैसे अंदर आप लोग टाइम स्पेंड करते जाओगे वैसे वैसे आप लोगों का मिशन कंप्लीट होता जाएगा। उसके बाद हम लोग नेक्स्ट मिशन की बात करें तो इसके अंदर लिखा है friend boost eliminate ten enemies with SMG in Erangel in classic mode. तो क्लासिक मोड में आप लोगों को यहाँ पे जो इरेंगल मैप है उसमें एसएमजी से दस एनिमी मारने हैं और इसके वन फिफ्टी आरपी पॉइंट है। बट इसके आगे फ्रेंड बूस्ट है, इसका मतलब ये है कि इस मिशन को आप लोग रॉयल पास वाले फ्रेंड के साथ करते हो तो आप मिशन करोगे वो भी काउंट होगा और आपका फ्रेंड अगर गेम में आपके साथ मिशन करता है तो उसका मिशन भी आपके अंदर काउंट होगा। इसके लिए आप लोगों को यहाँ पे मैप में रैंक में फर्स्ट नंबर पे जो इरेंगल है उसी को आप लोगों को लगाना है थीम मोड ऑन ऑफ करके, या फिर अनरैंक में आप लोग यहाँ पे क्लासिक मोड वाला इरेंगल भी लगा के खेल सकते हो। नॉर्मली चलिए मैं आपको एस एम जी गन बता दूँ तो इन्वेंट्री के अंदर गन वाले ऑप्शन में आप लोग देखो एस एम जी आप लोग यहाँ से सिलेक्ट करोगे तो फर्स्ट नंबर पे यूजी है, सेकंड नंबर पे U M P forty five है, थर्ड नंबर पे वेक्टर है, उसके बाद थॉमसन और बाइजन। फर्स्ट जो पांच गन आप लोगों को दिख रही है उसमें से किसी भी गन से आप लोग यहाँ पे इरेंगल में एनिमी मार सकते हो। उसके बाद हम लोग नेक्स्ट मिशन की बात करें तो इसके अंदर लिखा है friend bonus, finish three time in the top three with friends in classic mode. तो क्लासिक मोड में आप लोगों को फ्रेंड के साथ तीन बार यहाँ पे टॉप थ्री में आना है और इसके सिक्सटी आर पी पॉइंट है, बट इसके आगे फ्रेंड बोनस है। उसका मतलब ये है कि इस मिशन को आप लोग रॉयल पास वाले फ्रेंड के साथ करोगे तो आपको तीस आर पी पॉइंट एक्स्ट्रा मिल जाएंगे। इसके लिए सबसे पहले आप लोगों को फ्रेंड लिस्ट में से किसी भी बंदे को बुला लेना है और उसी के साथ आपको गेम को खेलना है, जिसके लिए आप लोग यहाँ पे मैप में रैंक अनरैंक कोई सा भी लगाओ, बट डुओ या स्क्वाड में खेलना, क्योंकि डुओ स्क्वाड में खेलोगे तभी तो आपका टॉप थ्री होगा ना। तो ज़्यादातर लिविक के अनुसार लगा के डुओ या स्क्वाड में अपने फ्रेंड के साथ आप लोग खेलना और लास्ट तक आप लोगों को सर्वाइव करना है, जिसमें हैशटैग वन, हैशटैग टू या हैशटैग थ्री, तीन में से किसी भी रैंक पे आप लोग आओगे तो आप लोगों का मिशन कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद हम लोग नेक्स्ट मिशन की बात करें तो इसके अंदर लिखा है team boost, eliminate player with the pen two times in classic mode. तो गाइस क्लासिक मोड में आप लोगों को यहाँ पे पेन से दो एनिमी मारने हैं और इसके भी आप लोगों को सिक्सटी आर पी पॉइंट मिलेंगे, बट इसके आगे टीम बूस्ट है, इसका मतलब ये है कि इस मिशन को आप लोगों को डुओ या स्क्वाड में करना है, तो जो आपका टीममेट होगा वो भी पेन से एनिमी मारेगा तो उसका मिशन भी आपके अंदर काउंट होगा, भले वो आपका फ्रेंड हो या ऑटो मैचिंग वाला बंदा। तो पेन तो आप सब जानते ही होंगे, तो एक बार आप लोगों को मैं दिखा दूँ तो मेली वेपन्स के अंदर आप लोग देखो, यही हम लोगों का पेन है जिससे आप लोगों को यहाँ पे बंदा मारना है और इससे गाइज आप लोगों को यहाँ पे मैं मैं क्लासिक में रैंक अनरैंक कोई सा भी लगा के खेल सकते हो। उसके बाद हम लोग नेक्स्ट मिशन की बात करें तो इसके अंदर लिखा है complete complete eight matches in any mode. तो आप लोगों को किसी भी मोड में आठ मैच कंप्लीट करनी है और इसके भी सिक्सटी आर पी पॉइंट है, तो इसके लिए भी सेम आप लोग मैप में रैंक और रैंक में कोई सा भी लगाओ, एरिना भी और अदर्स भी खेल सकते हो। ज़्यादातर आप लोगों को मैं सजेस्ट करूँगी आप लोग लिविक लगाना और जोन के बाहर स्टार्टिंग में ही जाके मर जाना। एक डेढ़ मिनट के अंदर एक गेम, मतलब कि आठ गेम आप लोगों की सिर्फ और सिर्फ दस बारह मिनट के अंदर कंप्लीट हो जाएगी। उसके बाद हम लोग नेक्स्ट मिशन की बात करते हैं जिसके अंदर लिखा है eliminate more than fourteen player in a single arena mode matches. तो आप लोगों को सिंगल एक एरिना मोड मैच के अंदर चौदह एनिमी मारने हैं और इसके आपको सिक्सटी आर पी पॉइंट मिलेंगे। तो इसके लिए आप लोग यहाँ पे मैप में अनरैंक के अंदर सेकंड नंबर पे एरिना है तो कोई सा भी लगा के खेल सकते हो। सिर्फ एक ही गेम, ठीक है, एक ही गेम आप लोगों को खेलनी है जिसमें आप लोगों को चौदह एनिमी मार देने हैं, जिससे आपका मिशन यहाँ पे हो जाएगा। उसके बाद हम लोग नेक्स्ट मिशन की बात करें तो यहाँ पे लिखा है week eight only, log in to the game on total of three days. तो गाइस जब आप लोगों का यहाँ पे वीक फोर ऑफिशियली स्टार्ट हो जाएगा ना, तो वीक फोर हमारा सात दिन का होता है, तो सात दिन में टोटल तीन दिन आप लोगों को सिर्फ यहाँ पे लॉगिन करना है, जिससे आप लोगों का मिशन कंप्लीट हो जाएगा। सिर्फ गेम को ओपन करोगे तीन दिन तो ऐसे ही आप लोगों को सिक्सटी आर पी पॉइंट मिल जाएंगे। उसके बाद हम लोग यहाँ पे नेक्स्ट मिशन की बात करें तो इसके अंदर लिखा है finish one enemy with pistol in any mode. तो आप लोगों को किसी भी मोड में पिस्टल से एक एनिमी मारना है और इसके भी सिक्सटी आर पी पॉइंट है। तो इसके लिए आप लोग यहाँ पे मैप में रैंक कंटेक्ट कोई सा भी लगा के खेल सकते हो, आप लोग एरिना लगा के भी खेल सकते हो। लोड आउट का जो फीचर है उसमें आप लोगों को सेकेंडरी वेपन के अंदर पिस्टल वाले ऑप्शन के अंदर टोटल पाँच पिस्टल है, कोई सी भी इक्विप करके आप लोग यहाँ पे एनिमी मार सकते हो। उसके बाद हम लोग नेक्स्ट मिशन की बात करते हैं जिसके अंदर लिखा है गिफ्ट और gift back B P to three different friends. तो आप लोगों को तीन फ्रेंड को यहाँ पे बीपी सेंड करने हैं और इसके आप लोगों को यहाँ पे तीस आर पी पॉइंट मिलेंगे। तो नॉर्मली इसके लिए आप लोग क्या करो कि यहाँ पे आप लोगों के फ्रेंड लिस्ट में से किसी भी फ्रेंड की प्रोफाइल फोटो पे क्लिक करोगे तो फर्स्ट नंबर पे नीचे बीपी वाला ऑप्शन मिलेगा, तो वहीं से आप लोगों को बीपी सेंड कर देना है। इसी तरीके से किसी भी तीन फ्रेंड को बीपी सेंड करोगे तो आपका मिशन हो जाएगा। या फिर आप लोगों के मेल बॉक्स के अंदर कोई फ्रेंड आपको यहाँ पे बीपी सेंड करता है तो उसको आप लोग कलेक्ट करोगे तो भी आप लोगों का मिशन यहाँ पे हो जाएगा। उसके बाद चलिए हम लोग नेक्स्ट मिशन की बात करते हैं जिसमें लिखा है destroy two vehicle tyres in classic mode. तो आप लोगों को क्लासिक मोड में किसी भी व्हीकल के सिर्फ दो टायर डिस्ट्रॉय करने हैं और इसके भी तीस आर पी पॉइंट है। तो नॉर्मली आप लोगों को यहाँ पे मैप में कोई से भी व्हीकल मिल जाते हैं, जैसे कि यूएजेड हो गया, पिकअप हो गया, सेडान हो गया, तो कोई से भी व्हीकल के जो टायर रहते हैं ना, सिर्फ दो टायर आप लोगों को गन से यहाँ पे फोड़ देना है जिससे आपका मिशन हो जाएगा। तो इसी तरीके से आप लोगों को वन बाय वन सारे मिशन कंप्लीट करने हैं। pubg मोबाइल के अंदर आप लोगों की कितनी आरपी हो चुकी है मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताना, और ये वीडियो आपके लिए थोड़ा भी हेल्पफुल हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर से कर देना। Thank you for watching. Okay, bye bye.